नमस्कार आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स चैट खबर जुड़ी हुई है केल राहू से उपकतानी से और भारतीय क्रिकेट टीम से क्यूकि केल राहू को लेकर लंबे समय से यह चर्चा चल रही है कि टैलेंटिड खिलाड़ी हैं उन्हें मौका देना चाहिए बहुत से पूर राहूल आठ साल बाद भी अपनी जगा को पका नहीं कर सके हैं तीस तैंतेस की ओसत उनकी रही है तीस विदेशों में तैंतेस की ओवरॉल लेकिन उसके बावजूद भी बहुत से जो पूर्व क्रिकेटर्स हैं वो उनका समर्थन करते रहे लेकिन अब फाइनली जो उनके पूर्व हेड कोश थे जो कि 5 साल तक भारतिय क्रिकेट के सर्वे सर्वा रहे एक तरीके से भारतिय क्रिकेट उनके अंडर में रहा रवी शास्त्री उन्होंने केल राहूल पर जो वर्डिक दिया है उसे सुनकर आपको थोड़ा सा चौक भी सकते हैं आप और ये भी कह सकत हैं कि फाइनली आखिर कोई एक व्यक्ति है जिसने दो टूक बात किये जिसने बिलकुल जिसे कहते हैं कि दूद का दूद पानी का पानी दोनों अलग कर दिया है और कोई मिक्स्चर उनकी बात में कम से कम मुझे नजर नहीं आया उन्होंने साथ तोर पर कहा कि केल राहूल उन्होंने नाम लेकर नहीं का लेकिन उनकी बातों का जो मतलब है मैं एक्जैक्ट बात भी उनकी बताऊंगा लेकिन उनकी बातों का जो मतलब है वो ये केल राहूल जैसा अगर उपकतान है तो उसका बोज़ा धोने की आपको जरूरत नहीं है केल राहूल जैसा अगर आप ऐसे खिलाडी को बाहर करें बहुत talented player है तो वो कहते हैं कि भारत देश में बहुत से और भी talented players है जिनकी जगह होनी चाहिए playing 11 में और ये team management का काम है सोचना कि कैसे उन खिलाडियों को जगह दें जो की form है जो की runs बना रहे हैं ना कि उन खिलाडियों को जो लगातार flop हो इन बातों के जो मतलब है ये कम से कम उन्हों ने आकर कोई vancastle है कि समर्थर नहीं कर दिया उन्हों ने आकर किसी की खिलाफ़त नहीं कर दी लेकिन अपने अंधाज में रभी astry ने दो टूक बात कही है क्या क्या कहा है वो मैं बता देता हूँ लेकिन उससे पहले आपको क्या जानना जरूरी है वो है केल राहुल के स्टेट्स केल राहुल के आकड़े जो हैं अगर आप देखें तो पिछले अगर पूरे आठ वर्षों में उनका आकड़ा आप देखेंगे तो कुल मिलाकर 47 टेस्ट मैचों में 23.44 की ओसत रही है उनकी साथ शतक उन्होंने लगाए हैं ये उनका उसके बावजूद रिकॉर्ड है अब आप समझ लीजे आठ साल आपका नमबर वर्ण टेस्ट ओपनर अगर ये है तो फिर तो भहिया आप समझ लीजे कि भारतीय क्रिक मैं किसी को कुछ नहीं कहूंगा लेकिन वो आते हैं वो ओवर्सीज के आंकडे देते हैं तो जब आंकडे देते हैं तो ओवर्सीज में भी आंकडे उनके मैं बता देता हूं आपको 30 की ओसत है दोस्ट 56 पारियों में ये के लराहूल का रेकॉर्ड राए है छे शतक हैं पिछले एक साल यानि के 2022 से अगर अभी तक के उनके आंकडे देखेंगे आप तो 15.9 की ओसत 16 की ओसत भी नहीं है ये केल राहूल का रेकॉर्ड है दोस्त अब रवी शास्त्री ने सीधी दो टूक बात क्या कही है उन्होंने कहा ये टीम मैनेजमेंट का काम है कि फॉर्म से गुजर रहे हैं वो उसकी मानसिक स्थिती भी जानते होंगे तो ऐसे में उन्हें पता है कि उपकप्तान किसे बनाना चाहिए किसे हटाना चाहिए शुबमन गिल की फॉर्म को भी तो वो देख रहे होंगे और मुझे ऐसा लगता है रावी शास्तरी ने का मेरे विचार में मेरा यह मानना है कोई उपकटान बनाने की ज़ूरत नहीं है खास तौर पर भारत में जब आप खेल रहे हैं किसी उपकटान की जरूरत नहीं है और मैं तो अपनी comfort 11 के साथ जाओंगा उपकटान का बोजहा मैं नहीं ढोना चाओंगा अगर वो कप्तान है आपको उसको प्लेइंग 11 में रखना ही है तो इसमें मान लीजिए कि अगर कप्तान को छोड़नी भी परी फील्ड थोड़ी देर के लिए यानि कि रोईट शर्मा को बाहर जाना भी पड़ता है तो आप किसी भी एक खिलाडी को zero in कर सकते हैं ये उतनी देर के लिए कप्तान की भूमिका निबा लेगा ताकि आपको बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशन जना हो बहुत ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है उसके बाद वो कहते हैं कि आपका उपक्तान प्रदर्शन करेगा नहीं और ऐसे में फिर कोई उसकी जगा ले नहीं पाएगा अगर वो उपक्तान का टैग उस पर लगा हुआ है तो कम से कम जब टैग नहीं होगा तो कोई उसकी जगा तो ले पाएगा और ऐसे में उन्होंने का आप बिल्कुँ सीधी दो टूक बात करते हुए कि होम कंडिशन में घरेलू मैदान पर किसी उपकप्तान की ज़रूरत नहीं है और ऐसे उपकप्तान जिसका बोज़ाट होना पड़े और इसमें उन्होंने का कि ओवर सीज में आपकी थोड़ी अलग कंडिशन होती हैं वो एक अलग बात हो गई लेकिन यहाँ पर आप वो चाहते हैं कि जो आपका खिलाडी प्राइम फॉर्म पर है यानि सीधा इशारा शुबंगिल की तरफ कर रहे हैं तो वो आप चाहते हैं कि मेदान पर उतरे वो चैलेंज कर रहे हैं वो डोर को बैंग कर रहे हैं ये कह रहे हैं रवी शास्त्री और वो उपकपतान नहीं है तो इसमें ये फैसला टीम मैनेजमेंट का होना चाहिए कि भाई उन्हें ऐसे सिचुएशन में अब कैसे एंडल करना है अब केल राहुल उपकपतान नहीं है तो इंदोर और वहां पर इशारा आप समझे इसके बा लेकिन आपको टैलेंट और बहुत अच्छा प्रह ऊसको गनवर्ट करना पड़ेगा उसको रिजल्ट पर तबदील करना पड़ेगा नंबर्द में राहुन करना पड़ेगा भारत में ड्यक्रास की और बहुत बहुत बुरी तरीके世界uche से और ये सिर्फ एक अकेले केल राहुल की बात नहीं है यहां पर बहुत से मध्यक्रम के बल्ले बाज हैं सरफरास खान की बात कर रहे हैं अनुमा वियारी की बात कर रहे हैं सूरे कुमार यादव का खास तौर पर उनके दिमाग में होगा लेकिन और कहते हैं कि गेंदवाजी लाइनप में भी ऐसे बहुत से गेंदवाज हैं जो दरवाजे पर ठोक रहे हैं लेकिन उसके बावजूद जगा नहीं मिलती है सबको तो रंज में तबदील करना होगा टैलेंट को दो टूक बार लेकिन इसमें आपकी क्या राय है क्या रवीश शास्त्री स्पोट आउन है या फिर पाकियों की तरह आईपियल के कॉंट्रैक्ट को ध्यान में रखते हुए उन्हें भी चुप्पी साधनी चाहिए थी और कहना चाहिए था कि नहीं केल राहुल जिंदाबाद बताएं हमारे कॉमेंट सेक्शन में आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स चैट मैं हुशे शान से नमस्कार